बचपन से लेकर अब तक हम सभी के मन में एक प्रश्न जरूर उठता है कि आसमान नीला क्यों होता है। हम सभी ने इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए किसी न किसी से जरूर पूछा होगा। हालांकि सभी को सही जानकारी मिल गई हो यह संभव नहीं। आज हम आपको इस प्रश्न की सही जानकारी देंगे। पृथ्वी, चंद्रमा एवं अन्य कई ग्रह सूर्य की रोशनी से प्रकाशित होते हैं। वहीं सूर्य आसमान के नीचे होता है। सूर्य और आसमान के बीच में पूरी तरह से घना अंधेरा होता है। प्रश्न यह है कि जब आसमान में घना अंधेरा होता है और अंधेरे का रंग काला होता है तो फिर पृथ्वी से आसमान को देखने पर उसका रंग नीला क्यों दिखाई देता है? क्या सचमुच में आसमान का कोई रंग होता है? तो चलिए जानते हैं। अगर हम सौर मंडल की व्याख्या करें, प्रकाश का मुख्य स्रोत सूर्य है। सूरज की सफेद रोशनी होती है, लेकिन यह सफेद रोशनी दिखाई देने वाले स्पेक्ट्रम के सभी रंगों से बनी होती है, जिसमें लाल से लेकर बैंगनी कई रंग शामिल होते हैं। वायुमंडल के माध्यम से अपने पथ पर सूर्य के प्रकाशों को विभिन्न तत्वों, यौगिकों और किरणों द्वारा अवशोषित, परावर्तित और परिवर्तित किया जाता है। आकाश का रंग काफी हद तक अपने आने वाले प्रकाश की तरंग दैर्ध्यों पर निर्भर करता है। आकाश का रंग उसका अपना नहीं होता है। सूर्य से आने वाला प्रकाश जब आकाश में मौजूद धूल से मिलता है तो वह बिखर जाता है। नीला रंग अपेक्षाकृत कम तरंग दैर्ध्यों के कारण अन्य रंगों की तुलना से अधिक छितराया होता है, इसीलिए आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। लेकिन जरूरी नहीं कि यह हर बार नीला हो, लेकिन कभी कभी यह पीले और लाल रंग का भी दिखाई देता है। पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है, जिसमें कई प्रकार के कण, पानी की बूंदें और भाप होता है। अधिकांश गैसों में ऑर्गन गैस और पानी के अलावा लगभग अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन और लगभग इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन होती है। इसमें समुद्र के पानी से उठी धूल, राख और साल्ट आदि है। इन चीजों के कारण हमें अपने आकाश का रंग नीला लगता है। आकाश का कोई रंग नहीं है। वास्तव में जिसे हम रंग कहते हैं वह प्रकाश है। सूर्य से आने वाला विकिरण, जिसमें अनेक रंग होते हैं, जब वह वायुमंडल से होकर गुजरता है तो वायु के कणों और धूल के छोटे छोटे कणों से बिखर जाता है। बैंगनी और नीले रंग का परिकरण लाल रंग से सोलह गुना अधिक होने के कारण नीला और बैंगनी रंग आकाश में चारों ओर बिखर जाता है, जिसके कारण केवल नीली रोशनी ही हमारी आंखों तक पहुंचती है। इसीलिए आकाश में हमें नीला रंग दिखाई देता है। वहीं जब सूरज भोर और शाम के समय क्षितिज के पास होता है तो सूर्य की किरणें अधिक तिरछी कोणों पर वायुमंडल में प्रवेश करती है। इस प्रकार इन किरणों को दोपहर की तुलना में वातावरण के माध्यम से अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। नतीजन अधिक नाइट्रोजन और ऑक्सीजन अणु और अन्य कण होते हैं जो आने वाली धूप को बिखेर देते हैं। इससे प्रकाश किरणों का मार्ग लंबा हो जाता है और छोटे नीले और बैंगनी तरंग दैर्ध्य में आने वाले विकिरण को अधिक फिल्टर कर देते हैं। इससे आकाश के रंग पर इन तरंग दैर्ध्यों का प्रभाव कम हो जाता है। जो बचता है वह लंबी तरंग दैर्ध्य होते हैं। इनमें से कुछ किरणें क्षितिज के पास धूल और अन्य कणों के साथ बादलों को बनाने वाली पानी की बूंदों से टकराती है, जिससे आसमान में लाल, नारंगी और पीला रंग बनता है। इसे हम सूर्योदय और सूर्यास्त कहते हैं।
इस वैज्ञानिक तथ्य को अगर हम आसान शब्दों में समझना चाहते हैं तो कह सकते हैं कि आसमान का कोई रंग नहीं होता। पृथ्वी पर खड़े होकर जब हम आसमान की ओर देखते हैं तो प्रदूषण और परिवहन के कारण वायुमंडल में उड़ रहे करोड़ों छोटे छोटे कणों के बादलों पर सूर्य की तिरंगे जिस तरह से रंगोली बनाती है, हमें वही दिखाई देता है। तो दोस्तों, और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो दोस्तों, अब हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।